बढ़ते हैं खबरों की ओर। हिमाचल और गुजरात विधानसभा चुनाव में कांग्रेस बेरोजगारी और महँगाई के मुद्दे को प्रमुखता से उठाएगी। पूर्व केंद्रीय मंत्री और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष पवन बंसल ने बताया कि प्रियंका गांधी कल सोलन में जनसभा को संबोधित करेंगी। तो वहीं उन्होंने यह भी बताया कि राहुल गांधी द्वारा शुरू की गई भारत जोड़ो यात्रा में लोगों का अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और लोग राहुल गांधी को अपनी समस्याओं से भी अवगत करा रहे हैं। इसके साथ ही साथ बंसल ने केंद्र की मोदी सरकार पर भी निशाना साधा। गुजरात और हिमाचल विधानसभा चुनाव को लेकर के कांग्रेस की क्या तैयारियाँ हैं, इस बारे में पूर्व केंद्रीय मंत्री और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष पवन बंसल से खास बातचीत की है हमारे ब्यूरो चीफ अनिल कुमार ने।
गुजरात और हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस की क्या तैयारियाँ हैं, इस समय मेरे साथ हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष पवन बंसल। इनसे जानते हैं कि विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस की क्या तैयारियाँ हैं और किन मुद्दों पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी।
जहाँ तक मैं कह सकता हूँ, मैं जानता हूँ कि दोनों जगह कांग्रेस की पूरी तैयारी है। हमारे जो प्रभारी हैं वहाँ लगे हुए हैं, काफ़ी लंबे अरसे से जगह जगह जा रहे हैं। सभी उन्होंने अलग अलग ब्लॉक वाइज तक की वहाँ मीटिंग्स ले ली हैं और हिमाचल की तो पिछले दिनों में स्क्रीनिंग कमेटी की भी मीटिंग्स हो गई हैं, आगे सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की होने वाली हैं। इसी हिसाब से गुजरात में वो अपने काम पे लगे हुए हैं। जो एक प्री इलेक्शन काम होता है उस पर तो पूरा हर तरह से तैयारी है। और मैं ये समझता हूँ, विश्वास है बल्कि मुझे इस बात का कि जो पिछले समय में भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने एक अहंकार में लोगों की परवाह नहीं की, किसी चीज़ की बिल्कुल जोर नहीं दिया, बस एक ही समझते हैं कि उनके पास एक एक जादू है, वो मोदी का नाम है, वो इसके हिसाब से लोगों का बेवकूफ़ बना रहे हैं पूरे ज़ोर के साथ। और आज के दिन वो लोग समझते हैं, वो जानते हैं कि आज के दिन लोगों को रोज़गार नहीं मिला हुआ। हिमाचल के लोग ये भी जानते हैं कि वहाँ से इतने ज़्यादा तादाद में लोग आर्मी में जाते थे पहले हमारे फ़ौजों में, उन पे एक पाबंदी लगा दी है कि चार साल की नौकरी के बाद आप बाहर वापस आ जाओगे। क्यों किया है? क्योंकि उस तरफ दिखा देना चाहते हैं कि एक प्रति वर्ष हम इतने लोगों को रोज़गार दे रहे हैं, चार वर्ष के बाद वो ख़त्म हो जाएगा, वो किसी को नहीं बता रहे। ये लोग समझते हैं। महंगाई चरम सीमा पे पहुंच चुकी है, आप देखते हैं वो पूरे देश में उसका असर है और उनके लोग वहाँ के अच्छी तरह जानते हैं। और जो वहाँ का अपना निजी विकास होता है, अपना क्षेत्रीय विकास लोकल वहाँ का हर जगह है, उसमें भी वो स्टेट्स ने कुछ काम नहीं किया। इनको एक है, ये समझते हैं कि शायद ये बहुत अच्छा है, वैसे औरों को नाम को तो रेवड़ियाँ बोलेंगे, लेकिन इनकी खुद आदत यही है, एक फितरत है भारतीय जनता पार्टी की कि हर वक्त मौके पे कुछ ना कुछ ज़्यादा दिखाना चाहेंगे करके, जो दो चार महीनों में होता है उसके बाद परवाह नहीं करेंगे। क्या कदम उठाए इनकी सरकार ने केंद्र में जो ये कर सकते थे दोनों प्रांतों के लिए करना। गुजरात तो ख़ास तौर पे मोदी जी का अपना प्रांत है, वहाँ इत, इतनी देर वो मुख्यमंत्री खुद रहे, उसके बाद सीधा यहाँ आए, 20 साल से वो या तो मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री रहे हैं। तो क्या गुजरात में ऐसा हुआ है? पिछली बार भी मैं वहाँ तक, मुझे मालूम है कि सिर्फ इनकम टैक्स के लोगों को इस्तेमाल करके सूरत जैसे लोगों में व्यापारियों को डरा के उनके एक एक बूथ पे बैठा के वोटें ली थी। ऐसा ही वो फिर कुछ करेंगे। सही मायने में लोगों में उनका कोई असर नहीं, लोग उबे हुए हैं और अच्छे ढंग से विकास के नाम पे, और कांग्रेस ने हमेशा चुनाव विकास के नाम पे लड़ा है। कांग्रेस हमेशा लोगों को एक परिवार को पूरा, और इसमें विश्वास, अटूट विश्वास है कांग्रेस का कि सही जो लोकतांत्रिक भावना है, डेमोक्रेटिक टेम्पर, जो साइंटिफिक टेम्पर जैसे कहते थे, वही डेमोक्रेटिक टेम्पर में विश्वास करती है कि लोगों के मन में ये बने। ये बात उसकी करते हैं, लेक-, लेकिन लोकतंत्र को इस्तेमाल करते हैं लोकतंत्र को ख़त्म कर देने के लिए। ये चीज़ें लोग समझते हैं और जब मौका मिलेगा इस बार, मुझे विश्वास है कि दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी को दिखाएंगे कि ये सिर्फ बातों से काम नहीं चलता, आपको ज़मीन पे लोगों के लिए कुछ करके दिखाने की ज़रूरत होती है। लोगों को लड़ा के, लोगों को आपस में अंत, उनके मतभेद बढ़ाकर काम नहीं चल सकता।
बंसल साहब, कल हिमाचल में रैली भी होने जा रही है, इस रैली को कौन संबोधित करेगा?
कल सोलन में रैली है कांग्रेस की, प्रियंका गांधी जी उस रैली में जा रहे हैं और एक मैं समझता हूँ बहुत बड़ा उत्साह कांग्रेस वर्कर्स को उससे, उसके साथ मिलेगा अगले आने वाले चुनाव में आगे और तैयारियों अपने मजबूती के साथ आगे बढ़ने के लिए। और इसके बाद भी मेरा ख्याल है कि प्रियंका जी कई जगह और रैलीज पे जाएंगे, लेकिन जो जो अभी आने वाले कुछ दिनों में शायद हो ही जाएगा ऐलान भी इन इलेक्शंस का, तो फिर तो वो पूरा प्रोग्राम बना के जो स्टार कैंपेनर्स होते हैं सब जगह हो जाएंगे। फ़िलहाल प्रियंका जी कल ये मीटिंग कर रहे हैं, बड़ी मीटिंग होगी अच्छी, और उसके बाद और चार मीटिंग्स वो ऐसे ही ले रहे हैं पहले, तो उसके बाद मेरा ख्याल ये है टोटल मिला के चार मीटिंग्स अच्छी शानदार मीटिंग्स हो रहेंगी।
बंसल साहब, राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली है और उस यात्रा का क्या रिस्पॉन्स मिल रहा है और क्या लोगों को परेशानियां आ रही हैं जो राहुल गांधी को बता रहे हैं?
देखिए, राहुल गांधी जी ने ये कहा हुआ था शुरू में, जो लोग तैयार थे, जो पूरे यात्री रास्ते में चलेंगे उनके साथ वो 119 लोग उन्होंने तैयार किए थे। पूरे देश से लोगों ने अप्लाई किया, कांग्रेस जनों ने, उनमें से 119 चुने। जो अलग-अलग वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एन जी ओज़, उनमें से भी लोगों ने अपनी मंशा जाहिर की, वो भी वहाँ पहुँचे थे, वहाँ से कन्याकुमारी से उन्होंने भी साथ दिया, आगे कुछ लोग चलते रहे। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि जगह जगह जो निकल रहे हैं, एक महीना सात दिन हो चुके हैं, कई कई जगह तो एक एक लाख से ज़्यादा लोग साथ लग के उनके चले हैं। आपको तो अगर वो तस्वीरें देखें, वीडियोस देखें तो आप दंग रह जाएंगे कि इतना बड़ा एक रिस्पॉन्स मिल सकता है रैली को, इतना मिला। और इसके साथ साथ राहुल गांधी एक एक जगह जाके, कहीं जो नौजवान बेरोज़गार हैं उनको मिल रहे हैं, कहीं महिलाएं हैं उनको मिल रही हैं, कहीं वो आंग-, आंग-, आंगनबाड़ी वर्कर्स हैं उनको मिल रहे हैं, जगह जगह इतने लोगों से मिल रहे हैं। बुन-, बुनियादी मुद्दा लेके चले हुए हैं कि भारत को जोड़ना है। पिछले आठ वर्षों में भारतीय जनता पार्टी ने लोगों के मन में फिर एक ऐसा माहौल बना दिया, ऐसा एक दूसरे के प्रति डर पैदा कर दिया, एक शंका पैदा कर दी जो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले होती। तो जो मानसिकता ने हिंदुस्तान को बांटा था उस वक्त, ऐसी मानसिकता को आज बढ़ावा दिया जा रहा है देश में, जबकि इतने विशाल बड़े देश ने जिसने बहुत तरक्की की है, सभी सरकारों ने काम किया है, मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ कांग्रेस ने किया है, कोई सरकार कभी आती रही, एक जगह से सरकार हटती थी, दूसरी जगह से नई सरकार काम को आगे बढ़ाती थी। और आज के दिन भी जो फीते काट जाए काटे जा रहे हैं, इनमें बहुत ज़्यादा काम पहले के शुरू हुए हैं, ये अक्सर होता है। तो इन्होंने क्या किया है कि लोगों के मन में मत एक डिफरेंसेस इतने ज़्यादा पैदा किए, उसको ख़त्म करने के लिए राहुल गांधी जी ने कहा कि हम भारत को जोड़ने का काम करेंगे, हम जगह-जगह निकलेंगे, जहाँ-जहाँ जाएगा लोगों को साथ लेंगे। और लेकिन उसके साथ-साथ खुशी की बात और ताज्जुब की बात तो ये है कि लोग अपनी अपनी समस्याओं को लेके उनके सामने आते हैं, उनकी बात करते हैं कि हमारे साथ ये हो रहा है, इसके लिए आप हमारे को क्या करेंगे। जैसे उन्होंने कहा कि हम उस देश को कबूल हमें नहीं है जिसमें नौजवान बेरोज़गार रहें, जिनको हम कहते हैं कि हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है, वो कल को एक लाइबिलिटी बन जाए, बेरोज़गारी में निकल जाए उनका पूरा जीवन। देश में इतनी आबादी के साथ हमें ज़रूरी है, उन पे क्या ध्यान दिया जा रहा है। राहुल गांधी जी ने उन बातों पे कल आगे जोर देते रहे और जगह-जगह लोग उनके साथ, कहीं वो कोई किसान लग, लग रहे हैं, कहीं किसी पेशे के लग रहे हैं, अलग-अलग जगह। और रास्ते में तो दोनों तरफ ऐसे लोग होते हैं, जब किसी गांव से, किसी शहर से, किसी कस्बे के बीच से निकलना हो, इतना शायद किसी, हमें भी, मुझे तो नहीं थी कल्पना कि इतनी बड़ी तादाद में लोग आएंगे। मुझे ये था कि जिस दृढ़ विश्वास के साथ राहुल गांधी निकले हैं, वो 150 दिनों का 3530 किलोमीटर, 60 किलोमीटर तकरीबन इतना सफ़र करेंगे, बिना हटे उसको बिल्कुल शेड्यूल के हिसाब से चलते जा रहे हैं आगे आगे, और लोगों का वो काफिला बढ़ता ही जा रहा है साथ, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, वहाँ लोग आते हैं। लेकिन राहुल गांधी लगातार ये और उनके साथ 119, टोटल 119, 118 यानी कि हो, लगातार निकल रहे हैं, रोजाना वो कर रहे हैं। और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ, जब ये यात्रा पूर्ण होगी उस वक़्त राहुल गांधी एक और ही तरह के इंसान लोगों के सामने नज़र आएंगे। कैसे सारा काम जो लोग कहते रहते हैं, क्या आप सोशल मीडिया पे लगे हो, भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है, सोशल मीडिया के अलावा किसी चीज़ पे नहीं है। इन्होंने कहा कि नहीं, लोगों के बीच में निकलना है, बिल्कुल ज़मीन पे उतरो और लोगों के साथ चलो, लोगों के दुख दर्द समझो, लोगों की भावनाएं क्या हैं, लोगों के साथ मुश्किलें क्या आ रही हैं ज़िंदगी में, उनको समझो, उनके समझ के अपनी नीतियों में बनाने में उनमें कामयाबी मिलेगी, अच्छा वो सहाय होंगे। इस विश्वास के साथ राहुल गांधी आगे बढ़ते जा रहे हैं।
ये थे मेरे साथ पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष पवन बंसल। इन्होंने बताया कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में लोगों का अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। इसके साथ साथ लोग राहुल गांधी को अपनी परेशानियां भी बता रहे हैं। वहीं इन्होंने कहा कि प्रियंका गांधी कल सोलन में रैली करेगी। अनिल कुमार, total news, Chandigarh.